Hello student, this is Anupam Gambhir and you are watching Anupam English classes. आज के इस वीडियो लेक्चर में हम advertisement सीखेंगे। थ्री या फोर मार्क का आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन आता है। छोटा सा क्वेश्चन होता है, बहुत इजी है। चलो स्टार्ट करते हैं। advertisement किसे कहते हैं? An advertisement is a promotion of a product और service to catch interest, engagement and sales in. तो advertisement का मीनिंग होता है विज्ञापन। तो लोगों तक या आपके प्रोडक्ट का या आपकी प्रॉपर्टी का या आपके व्हीकल का, किसी भी चीज़ का आ, लोगों के तक प्रमोशन करने के लिए advertisement एक जरिया होता है।
तो
टाइप्स ऑफ advertisement, कितने प्रकार के advertisement होते हैं बच्चों? दो प्रकार के होते हैं, classified advertisement and commercial advertisement. Classified advertisement क्या होता है? A classified advertisement is a small advertisement that you put in newspaper or a magazine. तो जो न्यूज़पेपर और मैगजीन में छापा जाता है वो क्लासिफाइड advertisement होता है। To example, to sell और बाय, टू रेंट और टू फाइंड और offer a job. Classified advertisement को स्टूडेंट्स इस फोटो से भी समझ लेते हैं। देखिए, इसमें एक advertisement देना है आपको, ये दिए हुए हैं फॉर रेंट के लिए, अगर आपने कोई मकान देना है, कैरियर के लिए, सर्विस प्राप्त करने के लिए, अपनी एजुकेशन बतानी है, या आप कोई जॉब चाह रहे हैं, तो ये क्लासीफाइड advertisement के एग्जाम्पल हैं जो कि आप मैगजीन या न्यूज़पेपर में दे सकते हैं। उसके लिए आपको पेड करना होता है। और ये स्टूडेंट्स कमर्शियल advertisement का एग्जाम्पल है। जैसे अब ये कार को सेल करना है तो इसके लिए विज्ञापन दिया है, या कोल्ड ड्रिंक का विज्ञापन दे रखा है। और इसके साथ ही ब्यूटी प्रोडक्ट्स के कुछ एग्जांपल्स यहाँ दिए गए हैं। ये सब कमर्शियल advertisement है जो आप टीवी में भी देखते हैं और मैगजीन्स में, न्यूज़पेपर में भी इस प्रकार के advertisement आते हैं। लेकिन आपके एग्ज़ाम में क्लासीफाई advertisement आएगा स्टूडेंट्स। आपको कोई भी ड्राइंग ड्रॉ करके नहीं दिखाना है, सिर्फ आपको स्टेटमेंट लिखना है जो कि छोटे से छोटा होना चाहिए। और इसको लिखने का format क्या है स्टूडेंट? कोई खास format नहीं है। सबसे पहले आपको हेडिंग लिखना है। हेडिंग आपके क्वेश्चन से रिलेटेड होना चाहिए। जो क्लासिफाइड advertisement के काइंड्स हैं वही हेडिंग में भी आ जाएगा। उसके बाद एक लाइन लीव करनी है। लाइन लीव करने के बाद आपको लेस देन फिफ्टी वर्ड्स में अपना कंटेंट को कंप्लीट करना है। एंड एंड में फॉर क्वेरी के लिए आपको एड्रेस या कॉन्टैक्ट नंबर आपको अपना देना है। I hope आप पूरी तरह से समझ गए हैं कि क्लासिफाइड advertisement क्या होता है। अब थोड़े से इसके टिप्स हैं जो हम देख लेते हैं, फिर इसके काइंड्स और एग्जाम्पल देखेंगे। तो क्लासिफाइड advertisement जो आपके एग्जाम में आना है उसके टिप्स है।
Every words count, प्रत्येक वर्ड्स स्टूडेंट काउंट होता है इसका। आपको कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं लिखना है, क्योंकि जब भी हम ऐड देते हैं किसी न्यूज़पेपर में या मैगजीन में तो उसके लिए हमें पेड करना पड़ता है, तो फालतू बातें लिख के हमें एक्स्ट्रा मनी अपनी वेस्ट नहीं करनी है। सेकंड है begin with the heading in bold and capital letter. तो आप जब हेडिंग लिखेंगे या तो वो बोल्ड लेटर से हो और कैपिटल लेटर तो होगी होगी, और बोल्ड लेटर में भी आप उसको लिख सकते हैं और साथ ही आप अंडरलाइन भी कर सकते हैं। Do not make full sentence, write in phrase और यूज़ कॉमा। तो आपको कोई भी पूरा सेंटेंस ग्रामेटिकल लैंग्वेज का यूज़ नहीं करना है, ओनली फ्रेजेस यूज़ करने हैं और कॉमा लगा लगा के कवर करना है आपका अपना ad. Add contact detail at the end, और लास्ट में आपको अपनी कॉन्टैक्ट डिटेल देनी है, क्योंकि तभी तो वो आपसे संपर्क कर पाएंगे ना। अगर आपको कोई मान लीजिए मकान रेंट पे चढ़ाना है तो आप उसके बारे में ऐड देते हैं, तो नीचे आपको अपना कॉन्टैक्ट नंबर देना पड़ेगा ना, जिससे आपसे वो कॉन्टैक्ट कर पाएगा जिन्होंने लेना है। No one required to mention your personal detail. और लेकिन जो भी कॉन्टैक्ट नंबर वगैरह देना है, अगर क्वेश्चन में मेंशन है तो ठीक है, आप वही लिख दीजिए, लेकिन अगर क्वेश्चन में मेंशन नहीं है तो आपको पर्सनल डिटेल बिल्कुल भी नहीं देनी है। तो वहाँ पे आप एक्स वाई जेड अपना नेम शो कर सकते हैं या नंबर कुछ भी zero zero one two three eight कुछ भी लिख सकते हैं। यूज़ सिंपल लैंग्वेज, और उसको सिंपल लैंग्वेज में होना चाहिए, कोई भी ग्रामेटिकल या टफ लैंग्वेज बिल्कुल भी यूज़ नहीं करनी है। It should be in a box, box में लिखा होना चाहिए, लास्ट में उसको आपने उसको बॉक्स में कवर करना है। स्टूडेंट्स, बॉक्स में बंद करना मस्ट है, और जो भी लाइंस आप ड्रॉ करेंगे वो स्केल से प्रॉपर खींची हुई होनी चाहिए, टेढ़ी मेढ़ी बिल्कुल भी लाइन आप ना बनाएं। टाइप्स ऑफ क्लासीफाइड advertisement देखते हैं। There are seven types of classified advertisement. Student, seven प्रकार के क्लासीफाइड advertisement होते हैं, जिसमें से कोई एक आपके एग्जाम में आ सकता है। फर्स्ट है situation vacant. This advertisement is written by an employer और owner who is looking for the service of a person in his organisation. अपनी संस्था में, अपनी कंपनी में किसी को अगर एम्प्लॉयर की ज़रूरत है तो वो सिचुएशन वैकेंट कहता है कि जगह खाली है तो आप आ सकते हैं, अपना ऐड दे सकता है। तो उसके लिए कौन कौन से टिप्स होने चाहिए, क्या क्या डिटेल होनी चाहिए। बिगिन विद वांटेड और रिक्वायर्ड से वो advertisement स्टार्ट होना चाहिए। State the name of company, आपको कंपनी का नाम भी मेंशन करना है जिसमें आप एम्प्लॉय को रखना चाह रहे हैं। मेंशन the post, post भी आपने उसमें advertisement में डालनी है। और नेक्स्ट है क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस, जितनी डिज़ायर है, जितनी आपकी चाहत है कि कितनी क्वालिफिकेशन चाहिए वो डिटेल देनी है। गिव एज और सेक्स बताना है अगर मस्ट है तो, नहीं तो ये ज़रूरी भी नहीं है। Mention pay scale and perks, pay scale बताना है। पर्क्स किसे कहते हैं, जब पे के साथ, सैलरी के साथ और भी बेनिफिट्स दिए जाते हैं, जैसे पेट्रोल का खर्चा दे दिया जाता है या फ़ोन रिचार्ज करवा दिया, या फंड दे दिया, तो ये एक्स्ट्रा पर्क्स होते हैं जो सैलरी के साथ दिए जाते हैं। End with the contact address and phone number, और लास्ट में आपको कॉन्टैक्ट एड्रेस भी देना है या फ़ोन नंबर भी साथ लिख सकते हैं। सिचुएशन वैकेंट advertisement को इस एग्जाम्पल के थ्रू समझ लेते हैं। Hotel Uday Residency Delhi needs young and smart lady receptionist चाहिए। Write an advertisement to be published in the situation vacant column of a local newspaper. तो रिसेप्शनिस्ट की पोस्ट के लिए है ये, खाली जगह है और कहाँ पे है, एक होटल में। तो सबसे ऊपर आपने हेडिंग डालना है, बोल्ड लेटर में होना चाहिए, कैपिटल लेटर होने चाहिए। सिचुएशन वैकेंट पता ही चल रहा है, इसमें मेंशन ही है कि सिचुएशन वैकेंट है, लेकिन अगर क्वेश्चन में मेंशन नहीं भी है कि सिचुएशन वैकेंट है और अगर उसमें आपको पता चल रहा है कि ये खाली है कंपनी में जॉब या किसी संस्था में, तो वहाँ आपको सिचुएशन वैकेंट हेडिंग डाल के स्टार्ट करना है। क्वेश्चन में मेंशन किए गए हेडिंग्स के अकॉर्डिंग ही आपको चलना है। Wanted convent educated smart and young lady with pleasing personality and fluency in communication to work as a receptionist. Knowledge of a foreign language and English will be prefer. तो प्रीफर किया जाएगा अगर उसको फॉरेन लैंग्वेज और इंग्लिश लैंग्वेज भी आती है तो उसको प्रीफर किया जाएगा। Handsome salary and perks, salary के साथ साथ पर्क्स भी दिए जाएंगे, जैसे कि आपको बताया है, एक्स्ट्रा फैसिलिटीज़ भी दी जाएगी सैलरी के साथ साथ। Knowledge of computer is must, क्योंकि रिसेप्शनिस्ट है तो कंप्यूटर की नॉलेज भी मस्ट है।
Incentive.
Will also be provided. Apply within nine days with complete biodata. Biodata के साथ नाइन डेज के अंदर ही आपको अप्लाई करना है। Hotel Uday Residency. Second kind of advertisement is situation vacant. This is individual who seeks a job, या जॉब सीकर ये लिखता है advertisement, जिसको जॉब चाहिए, मतलब उसके पास क्वालिफिकेशन है बहुत सी और उसको जॉब चाहिए, उसके पास अभी कोई जॉब नहीं है, तो वो ये advertisement लिखेगा। नोट्स कैसे लिखेगा वो, उसके लिए क्या क्या होना चाहिए, क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस मेंशन करना है, सीक्स लिखना है, आप पार्ट टाइम और फुल टाइम बताना है कि आप कैसे जॉब करना चाहते हैं, और नेगोशिएबल सैलरी और accepted salary up to thirty thousand. तो नेगोशिएबल का मतलब होता है कि बातचीत करने के बाद डिसाइड कर ली जाएगी कि कितना वर्क है किस बेस पे, तो उससे सैलरी वैसे डिसाइड कर लेंगे। और या फिर आप बता सकते हैं कि अप टू थर्टी थाउजेंड से मिनिमम इतनी होनी चाहिए। इंटरेस्टेड कंपनी में कांटेक्ट, और जो भी कंपनी चाहती है वो इससे कांटेक्ट कर सकती है। एंड में आपको कॉन्टैक्ट नंबर देना है। एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। You are Harsh of A three hundred five Shakti apartment sector six New Delhi. Being a Retired lecturer of English, you need part time tuition, write out an advertisement to be published in the situation vacant column of Hindustan Times. तो यहाँ हिंदुस्तान टाइम में आपको एक advertisement देना है और आप लेक्चरर हैं, रह चुके हैं, रिटायर्ड हैं इस समय और पार्ट टाइम ट्यूशन चाहते हैं दिल्ली में। एड्रेस जो मेंशन है वही आप लिखेंगे। तो स्टार्ट कैसे करेंगे? सिचुएशन वांटेड, पता चल गया ना, ये वांटेड के लिए, सीकर के लिए, जॉब सीकर के लिए। तो यहाँ पे हेडिंग डालेंगे सिचुएशन वांटेड, एक लाइन स्किप करेंगे और फिर अपना लिखना स्टार्ट करेंगे। A well qualified and experience lecturer of English seeks private tuition to teach English to the student of class eleventh और ट्वेल्थ और कॉलेज लेवल। तो आपको, क्योंकि आप लेक्चरर हैं तो छोटे बच्चों को तो पढ़ाएंगे नहीं, तो इसलिए क्लास मेंशन कर देंगे। Tuition charges are three hundred per hour, एक घंटे के चार्जेस थ्री हंड्रेड है। और interested student may contact H K Verma, A three hundred five, Shakti apartment, sector six, New Delhi, phone number. Last में आपको उसको एक स्केल से लाइन बनाएंगे और पूरे अपने advertisement को बंद कर देंगे स्केल की हेल्प से। स्टूडेंट्स, आपको advertisement लिखते समय ये बहुत ध्यान रखना है कि आपको फ्रेजेस का यूज़ करना है, कोई भी ग्रामेटिकल सेंटेंस पूरा पूरे नहीं लिखने हैं। जैसे इसमें दिखाया गया है कॉमे यूज़ करके फ्रेजेस का यूज़ किया गया है, इसी प्रकार के आपको advertisement लिखना है और फिफ्टी वर्ड से कम ही होना चाहिए। Now we will start third kind of classified advertisement. Third is missing, lost or find. It is written in a case any object, person or pet was missing or found. तो कोई भी चीज़ आपकी खो गई है कि आपको मिला है तो आप मेंशन करना चाह रहे हैं, न्यूज़पेपर में देना चाह रहे हैं, तो उसके लिए आप इस प्रकार से advertisement का यूज़ कर सकते हैं। नोट्स क्या हैं? बिगिन विद लॉस्ट और फाइंड से स्टार्ट करना है। ब्रीफ फिजिकल डिस्क्रिप्शन देना है आपको, जो भी आपका चीज़ है, चाहे वो कोई ऑब्जेक्ट है या पर्सन है या पेट है आपका। तो व्हेन और वेयर लॉस्ट का खोया था वो बताना है, मेंशन करना है आपको। रिवार्ड if any, किसी को मिले तो उसको रिवार्ड ये दे पाएंगे आप, ये वो लिख मेंशन कर देना है। End with the contact address and phone number से उसको एंड करना है। तो चलिए एक एग्जाम्पल के थ्रू समझ लेते हैं। Your younger brother aged five has been missing for the last three days. Draft and advertisement is not more than fifty words for the missing person column of the local newspaper. You are Ram or Rama. Contact number eight four three zero seven zero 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 zero. तो आपका छोटा भाई जो फाइव इयर्स का है वो खो चुका है, तीन दिन से नहीं मिल रहा है, इसलिए आपको एक advertisement डालना है आपको न्यूज़पेपर में। तो आप कैसे लिखेंगे? सबसे ऊपर आपकी हेडिंग होगी मिसिंग, क्योंकि यहाँ पे खो चुका है तो हेडिंग मिसिंग डालेंगे, बोल्ड लेटर में होना चाहिए। Rahul, a five year old boy, sixty six centimeter, fair complexion, round face, the well built physique has been missing from Ramlila ground, New Delhi.
Since ten September two thousand twenty two. तो ये सारा कुछ आप फ्रेजेस में लिख के मेंशन कर सकते हैं। अगर कुछ क्वेश्चंस में है तो वही लिख दीजिए और नहीं है तो आप इस प्रकार से लिख सकते हैं। He has a scar on his forehead, forehead पे कोई निशान भी है उसका। He is wearing a white shirt and blue shorts पहना हुआ है उसने। He speaks Hindi and English. The person giving any clue shall be suitable rewarded. Contact Ram और रमा, और नीचे आप अपना फ़ोन नंबर दे सकते हैं। अगर इसमें मेंशन है तो आपको वही लिखना है, लेकिन अगर क्वेश्चन में नहीं मेंशन है तो आप कुछ भी X Y Z one two three कुछ भी लिख सकते हैं।
स्टूडेंट्स, आपको पर्सनल डिटेल नहीं देनी है और उसको फिर बॉक्स में बंद करना मस्त।
Now we come on fourth type of classified advertisement. This is for sale और purchase. यहाँ पे आपको अपनी कोई प्रॉपर्टी, कोई एसेट्स या गुड्स, सामान को बेचना है या ख़रीदना है तो आप उसके लिए advertisement दे सकते हैं न्यूज़पेपर में, मैगजीन में।
तो
तो उसके लिए क्या होना चाहिए, नोट्स क्या हैं। बिगिन विद अ सेल और परचेज से आपको स्टार्ट करना है। मेंशन टाइप ऑफ प्रॉपर्टी, जो भी आपके पास व्हीकल या प्रॉपर्टी है उसको उसमें मेंशन करना है। फिजिकल डिस्क्रिप्शन देना है उसके बारे में थोड़ा सा, और लास्ट में आपको अपना एड्रेस या फ़ोन नंबर शो करना है। तो ये भी दो प्रकार के होते हैं स्टूडेंट्स, सेल और परचेज वाले भी दो प्रकार के हो सकते हैं। जैसे अगर प्रॉपर्टी सेल करनी है तो पहले हम प्रॉपर्टी वाले को समझ लेते हैं। साइज, फ्लोर, रूम एटसेट्रा आपको शो करना पड़ेगा अगर आपके पास प्रॉपर्टी है और आप उसको सेल या परचेज करना चाह रहे हैं। फिटिंग्स बतानी है, वेल फर्निश्ड है या नहीं है, जो भी है। लोकेशन उसका, सराउंडिंग बतानी है, आसपास का कैसा लोकेशन है उसकी, वो मेंशन करनी है आपने अपने ऐड में। प्राइस एक्सपेक्टेड ऑफर, तो जितना भी प्राइस आप चाह रहे हैं वो आपको मेंशन करना है। तो इसको भी एक एग्जांपल के थ्रू समझ लेते हैं। You want to sell your flat in Ashok Vihar. Write out an advertisement giving necessary detail is about fifty words. तो फिफ्टी वर्ड्स के अंदर अंदर आपको होना चाहिए और आप यहाँ एक फ्लैट अपना बेचना चाह रहे हैं तो उसके लिए कैसे ऐड लिखेंगे। सबसे पहले स्टूडेंट्स फॉर सेल लिखेंगे क्योंकि आप बेचना चाह रहे हैं। हेडिंग आपका फॉर सेल होगा, फॉर सेल अशोक विहार। अगर इसमें मेंशन है तो वही एड्रेस आपको लिखना है और नहीं है तो आप कुछ भी लिख सकते हैं। तो for sale Ashok Vihar, A B B flat, second floor, two bedrooms, drawing dining with a full interior, car parking available. तो आपने बता दिया कि यहाँ यहाँ पे हमारा फ्लैट है और इंटीरियर बहुत अच्छा है उसका, कार पार्किंग भी है वहाँ पर, नॉर्थ पार्क फेसिंग है तो नॉर्थ की साइड उसका फेस है और वहाँ पे पार्क भी है। हमारे फ्लैट के जस्ट सामने बालकनी में खड़े होके पार्क भी दिखाई देता है सामने से। Near main market, main market के पास ही पड़ता है हमारा फ्लैट और रीजनेबल प्राइस, प्राइस भी रीजनेबल है।
कॉन्टैक्ट हर्ष मिश्रा, और यहाँ पे आपको मेंशन करना है फ़ोन नंबर, अगर दिया है तो ठीक है वही लिखना है, और नहीं दिया है तो आप कुछ भी वहाँ पे लिख सकते हैं। और फिर आपने उसको बॉक्स में एक स्केल से सीधी लाइन बना के बॉक्स में बंद कर देना है।
Next advertisement for purchase. Students, वो प्रॉपर्टी का सेल के लिए था advertisement और ये परचेज किया। तो एक एग्जांपल हम परचेज का भी देखते हैं। You want to purchase a flat, draft an advertisement in about fifty words for a newspaper detailing your requirements and your capacity to pay. तो यहाँ आपका हेडिंग होगा फॉर परचेज, क्योंकि खरीदना है हमें flat. For purchase D L F flat in South City with three bedroom, corner flat prefer, मतलब अगर कॉर्नर में है तो वो ज़्यादा प्रीफर करेगा। Price around twenty to twenty five lakh, owner और dealers to contact. R K Ranjan, fourteen Bandra road, New Delhi. Phone number, last में आपको फ़ोन नंबर मेंशन करना है। तो आपको सभी चीज़ें कॉमा में लिखनी है, फ्रेजेस में लिखनी है, कोई भी एक लेंथी सेंटेंस आपको यूज नहीं करना है। और फिर अपने advertisement को आपने बंद करना है, स्केल से सीधी लाइन खींच के उसको बंद कर देना है। एक एग्जाम्पल व्हीकल का भी समझ लेते हैं। ये व्हीकल फोर व्हीलर भी हो सकता है, टू व्हीलर भी। तो क्वेश्चन में जो ऐसा भी मेंशन किया गया होगा उसके अकॉर्डिंग आपने अपना advertisement लिखना है। तो इसके लिए क्या नोट्स होने चाहिए, स्टेट मॉडल your और ईयर ऑफ मैन्युफैक्चरिंग, मॉडल आपको मेंशन करना है और कौन से ईयर में ये मैन्युफैक्चरिंग था वो आपने बताना है। नेक्स्ट है कंडीशन और माइलेज डन, कितनी कैसी कंडीशन है, माइलेज कितनी देता है आपका व्हीकल। कलर एसेसरीज है उसका कलर बताना है, उसमें क्या क्या यूज है, कौन से सीट कवर है, या आपने इन चीज़ों को मेंशन करना है। प्राइस एक्सपेक्टेड और ऑफर्ड, तो कितना प्राइस आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं वो आपने बताना है। एग्जाम्पल से समझ लेते हैं इसको। You want to sell your Maruti car, draft a suitable advertisement in about fifty words to be published in for sale column of the Times of India. तो टाइम्स ऑफ इंडिया में आपने एक advertisement देना है जो कि मारुति कार आपने सेल करनी है और फिफ्टी वर्ड से कम का होना चाहिए।
किस प्रकार से हम अपना advertisement लिखेंगे? अवेलेबल, यहाँ अवेलेबल से स्टार्ट करेंगे। Available Maruti eight hundred D X two thousand twenty model in working condition, white scratchless है, वाइट कलर की है, स्क्रैचलेस है, सेल्फ ड्राइविंग है, मतलब सेकेंड हैंड हैंडल नहीं है, खुद ही चलाई हुई है। एवरेज अठारह किलोमीटर आ लीटर, एक लीटर में अठारह किलोमीटर उसकी माइलेज है। लेदर सीट कवर्स हैं। Expected price not below one point thirty lakh, तो वन पॉइंट थर्टी लाख से कम आप उसको नहीं सेल करेंगे। कॉन्टैक्ट are के मिश्रा, और यहाँ पे आपको नंबर मेंशन करना है जो क्वेश्चन में, अगर नहीं है तो आप कुछ भी लिख सकते हैं, बट आपको अपना पर्सनल कॉन्टैक्ट नंबर नहीं लिखना है। Now we come on fifth kind of advertisement to let. This is written by a person looking for Tenants for his or her property, assets, office और गुड्स। तो यहाँ टेनेंट्स का मतलब होता है किराए किराएदार। आप किराएदार चाहते हैं, अपनी कोई प्रॉपर्टी है, आपका एसेस है, कोई ऑफिस है, कोई सामान है, तो उसको आप किराए पर देना चाहते हैं, तो उसके लिए आप कैसा advertisement लिखेंगे। और example, if a person want to give a home on rent, अगर कोई बंदा अपना होम रेंट पे देना चाहता है तो वो टू लेट वाला यूज करेगा advertisement. इसके नोट्स क्या हैं, बिगिन विद अवेलेबल और वांटेड, ये भी अवेलेबल से स्टार्ट करेंगे। State the type of accommodation और टू लेट, जो रहने की जगह है वो कैसी है, किस प्रकार की है, size, floor, number of room आपने मेंशन करने हैं और फीचर्स और फिटिंग बतानी है उसकी, लोकेशन एंड सराउंडिंग, आसपास क्या है ये बताना है, रेंट एक्सपेक्टेड, कितना रेंट आप चाहते हैं वो मेंशन करना है, और कॉन्टैक्ट एड्रेस एंड लास्ट में फ़ोन नंबर भी मेंशन करना है। You have recently constructed a house with all facility in a posh area. As you have decided to give it on rent, draft a suitable advertisement in not more than fifty words for the to let column of a local daily. Invent all the necessary details including contact address.
अभी अभी आपका एक घर बना है, कंस्ट्रक्टेड न्यूली है और उसको आप रेंट पे देना चाह रहे हैं, तो उसके लिए आप कैसे advertisement लिखेंगे, टू लेट। तो उसकी हेडिंग होगी टू लेट।
अवेलेबल से स्टार्ट करेंगे। Available three bedroom independent spacing house in Vikas Nagar, New Delhi, a posh locality, north facing, car parking, twenty four hours power supply and water supply. Interested person may contact X Y Z और नंबर मेंशन कर सकते हैं अगर क्वेश्चन में है, नहीं है तो आप कुछ भी लिख सकते हैं। एंड लास्ट में उसको बॉक्स में बंद करना हमें बिल्कुल भी नहीं भूलना है। नेक्स्ट सिक्स टाइप्स है एकोमोडेशन वांटेड। एकोमोडेशन की मीनिंग होती है स्टूडेंट्स रहने की जगह। This is written by ones looking for a place for a accommodation. रहने के लिए जगह चाहिए जिसको, वो ये लिखेगा advertisement. मान लीजिए किसी का ट्रांसफ़र होता है, कोई नई जगह पे जाता है और उसको रहने के लिए जगह चाहिए और उसको कोई भी नॉलेज नहीं है वहाँ की, तो वो advertisement एक लिख देगा कि मुझे ये ऐसा ऐसा जगह चाहिए रहने की चाहता हूँ और मेरे पास इतने मनी है जिसके जिससे मैं इतना किराया दे सकता हूँ। तो उसके लिए आ, कैसा होना चाहिए advertisement, एक एग्जाम्पल के थ्रू समझ लेते हैं। You are the general manager, Coal India Limited, New Delhi. Write an advertisement to be published in a newspaper for suitable accommodation on rent to be used as a guest house for the company. यहाँ पे एक कंपनी के गेस्ट हाउस के लिए एक जनरल मैनेजर को, जो कोल इंडिया लिमिटेड एक कंपनी का नाम है, न्यू दिल्ली में है, उसके लिए उनको एक जगह चाहिए, एकोमोडेशन चाहिए। तो एकोमोडेशन कैसे स्टार्ट करेंगे advertisement, हेडिंग उसका लिखेंगे एकोमोडेशन वांटेड, क्योंकि यहाँ उसको चाहिए। तो wants a suitable accommodation on rent for Coal India Limited, New Delhi to used as a guest house. Minimum Carpet area of two thousand six hundred square feet, a posh South Delhi area preferred, मतलब दिल्ली के साउथ में अगर मिलता है, जगह मिलती है तो वो प्रीफर की जाएगी। Interested parties may contact Ranjan G M Coal India New Delhi, और फिर लास्ट में फ़ोन नंबर। इसको एक बॉक्स से बंद कर देंगे। नेक्स्ट और लास्ट टाइप का जो advertisement है वो मैट्रिमोनियल। स्टूडेंट्स ये आपके एग्जाम में कम ही आता है, लेकिन सी बी एस ई है, कुछ कहा नहीं जा सकता, अगर आ जाएगा तो आप कैसे लिखेंगे। तो ये ब्राइड या ग्रूम, दूल्हा दुल्हन कुछ भी हमें चाहिए तो हम उसके लिए advertisement लिख सकते हैं। उसके लिए क्या होना चाहिए, प्रपोजल इनवाइटेड होना चाहिए, बॉय गर्ल मेंशन करनी है आपको कि क्या चाहिए, एजुकेशन प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन बतानी है और प्रोफेशन इनकम बतानी है, एज हाइट मेंशन भी करना ज़रूरी है, कास्ट और रिलीजन बताना भी यहाँ ज़रूरी है, और एंड में box number care of Delhi यानी कि जो न्यूज़पेपर का ही एड्रेस आप उसमें दे सकते हैं। इसे भी एक एग्जांपल के थ्रू समझ लेते हैं। Write an advertisement for the matrimonial column of a newspaper for Bisha Agarwal girl working as a sales officer in a leading export house. तो यहाँ पे आपको एक ब्राइड ग्रूम चाहिए वांटेड, तो फिर हम इसका हेडिंग भी लिखेंगे ब्राइड ग्रूम वांटेड, एक दूल्हा चाहिए, एक लड़की है। हेडिंग के बाद स्टार्ट कैसे कर देंगे, proposal invited for a Bisha Agarwal girl twenty-five years, one hundred fifty-eight centimeter, working as a sales officer in a leading export house, income in six figures per annum, father having business at Mumbai. Boy professional with business background preferred, अगर बैकग्राउंड बिजनेस बैकग्राउंड है तो वो प्रीफर किया जाएगा लड़का। Write in a box number three seven five four, ये न्यूज़पेपर का ही बॉक्स नंबर होगा, Times of India Mumbai eight zero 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 one. And last में उसको एक बॉक्स में बंद कर देंगे। लाइन सीधी होनी चाहिए स्टूडेंट और हेडिंग बोल्ड होना चाहिए, कैपिटल लेटर्स होने चाहिए। बस ये इसका फॉर्मेट होता है और कुछ नहीं। यहीं पे हमारा advertisement का टॉपिक खत्म होता है। नेक्स्ट वीडियो में राइटिंग पोर्शन के ही note making टॉपिक के साथ आपसे मिलते हैं। Hope you will gain good score in your examination. Thank you so much for watching. Bye.
Hello student, this is Anupam Gambhir and you are watching Anupam English classes. आज का ये वीडियो लेक्चर आपको एट मार्क्स देगा। इस वीडियो लेक्चर में आपको इससे रिलेटेड कुछ भी लर्न नहीं करना है, सिर्फ अगर आप ये वीडियो ध्यान से सुन लेते हैं तो आपके एट मार्क्स पर। Student, note making and summarising question eight marks का है, जिसकी मार्किंग स्कीम इस प्रकार से है। स्टूडेंट्स, एक बहुत बड़ा सा पैराग्राफ आएगा, ढाई सौ तीन सौ वर्ड्स का हो सकता है। उस पैराग्राफ को देख के डरना नहीं है, पढ़ना है, उसको रीड करना है।
जल्दी जल्दी से रीड करना है, अपना टाइम भी बचाना है। और उस पैराग्राफ को रीड करते हुए पेंसिल लेके जानी है आपने क्लास में। पैराग्राफ को रीड करते हुए अंडरलाइन करनी है कुछ मेन पॉइंट्स, और थोड़े जो लेंदी वर्ड्स होंगे उसको भी अंडरलाइन करना है। पैराग्राफ पढ़ते समय आपको पता चल जाएगा कि जो वर्ड बार बार यूज हो रहा है उसी से रिलेटेड आपने अपने टाइटल को बनाना है। ये टाइटल वन मार्क का होगा। जैसे मान लिया किसी पैराग्राफ में बुक बुक्स करके बहुत बार आ रहा है तो उस बुक को ही आपने टाइटल देना है, बट सिर्फ बुक ही नहीं लिख देना है, थोड़ा सा उसको इंटरेस्टिंग भी बनाना है जो कि रीड करने में इंटरेस्टिंग लगे। जैसे हम लिख सकते हैं इम्पोर्टेंस ऑफ बुक। तो इस प्रकार से आपको टाइटल बनाना है जो आपका वन मार्क का होगा। उसके बाद जो आपने अंडरलाइन किया है उसी में से आपने हेडिंग एंड सब हेडिंग बनाने हैं। समझ लीजिए आपके पास फोर पैराग्राफ का एक टॉपिक आया है जिससे आपको note making करना है। तो फर्स्ट पैराग्राफ में आपने एक हेडिंग लिया और उसके सब हेडिंग बनाने हैं। तो मेन हेडिंग लिखा वन पॉइंट, दूसरा one point one, one point two, one point three, one point four like this. And फिर सेकंड पैराग्राफ से ले लिया एक हेडिंग और फिर उसके सब हेडिंग ले लिए two point one, two point two, two point three and third third paragraph से ले लिया three point one, three point two. और अगर आपको लग रहा है कि इस पैराग्राफ में कोई सब सब हेडिंग भी बन सकते हैं तो आपको कैसे लेना है, three point two point one, three point two point two, three point two point three. और इसी प्रकार से स्टूडेंट्स आपने मैक्सिमम फोर हेडिंग्स ही लेने हैं और सब हेडिंग भी थ्री या फोर आप ले सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं। और सब सब हेडिंग टू या थ्री लेने हैं। अगर कोई ज़रूरी नहीं है सब सब हेडिंग लेना, अगर आपको नहीं लग रहा है कि इस पैराग्राफ में और भी हेडिंग हो सकते हैं तो सब सब हेडिंग लेना ज़रूरी नहीं है। अब ये पूरा नोट्स मिला के थ्री मार्क्स के हैं। अब यहाँ फोर मार्क्स आपके हो चुके हैं, वन मार्क टाइटल का और थ्री मार्क्स इसके नोट्स के, जिसमें आपको कुछ भी लर्न नहीं करना है, सिर्फ पैराग्राफ को रीड करना है, अंडरलाइन करना है और लिखना। एक बात स्टूडेंट्स और ध्यान रखनी है, मेन है जो कि आपने फ्रेजेस यूज़ करने हैं, मतलब उसमें आपको कोई भी हेल्पिंग वर्ब, ऑक्सिलरी वर्ब या कोई प्रेपोजिशन का यूज बिल्कुल भी नहीं करना है। मिनिमम वर्ड्स यूज़ करने हैं, बहुत ही लेंदी हेडिंग आपको नहीं लेना है। और आपने इंडेंटिंग का यूज़ करना है। इंडेंटिंग का आप जानते ही हैं, जैसे कंप्यूटर में होता है ना, मार्जिन को लेके ही हम सारा फिक्स मार्जिन के अकॉर्डिंग ही हम अपनी हेडिंग को लिखते हैं। तो जैसा कि यहाँ आप इस वीडियो में भी देख रहे हैं, इस पिक्चर में शो हो रहा है, नोटबुक के मार्जिन के साथ से ही आपने हेडिंग लिखने हैं और उसके नीचे सब हेडिंग, और अगर उसके बाद सब सब हेडिंग है तो वो गैप लेके लिखने हैं। तो ये इसे इंडेंटिंग कहते हैं। इस इंडेंटिंग को मिला के आपके जो नोट्स बनेंगे, इन नोट्स के आपके थ्री मार्क्स हैं और वन टाइटल मिला के फोर मार्क्स आपके यहाँ हो चुके हैं।
एंड आपने फोर फाइव सिक्स या सेवन भी हो सकती हैं। एब्रीविएशन का यूज करते हैं। एब्रीविएशन किसे कहते हैं स्टूडेंट्स? जब कोई लॉन्ग वर्ड होता है, बड़ा सा वर्ड होता है, उसको हम शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं, उसे हम एब्रीविएशन कहते हैं। इम्पॉर्टेंट एब्रीविएशन इसी वीडियो लेक्चर में आ, आपको देखने को मिलेंगे, जो कि आपके पैराग्राफ में आ सकते हैं। उसमें से कई ऐसे वर्ड्स होंगे जो आपके पैराग्राफ में आपके एग्ज़ाम में आएंगे, और अगर उसमें से एग्जैक्ट नहीं भी आएंगे तो उससे रिलेटेड आप एब्रीविएशन अपना बना सकते हैं। इस प्रकार की जानकारी दी गई है इस वीडियो में, तो आप ये देखिए, कंटिन्यू करें वीडियो को। आप जैसे यहाँ गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट को आपने जी ओ वी टी डॉट लगा दिया। एक बात और ध्यान देनी है कि हर एब्रीविएशन के बाद एक फुल स्टॉप आपने ज़रूर लिखना है, और ये नोट बनाने के बाद की टू एब्रीविएशन यूज़ करना है, जो कि आपको एक बॉक्स के अंदर रखना है। इसमें पाँच छः सात, ज़्यादा से ज़्यादा सिक्स सेवन आपने एब्रीविएशन का यूज़ करना है। ये की टू एब्रीविएशन भी वन मार्क का है स्टूडेंट, तो टोटल अब आपके यहाँ पे फाइव मार्क्स हो चुके हैं। वन मार्क्स टाइटल का, थ्री मार्क्स आपके नोट्स जो आपने बनाए हैं, heading, sub heading, sub sub heading, और उसके बाद की टू एब्रीविएशन का वन मार्क। यहाँ आपके फाइव मार्क्स हो चुके हैं, जो आपने एक ही पेज में शो करना है। और ध्यान देने वाली बात है, इंडेंटेड को फॉलो करते हुए आपने अपने नोट्स बनाने हैं। एक ही पेज में आपने पहले नोट्स लिखने हैं और उसके बाद की टू एब्रीविएशन का बॉक्स बनाना है, जिस प्रकार से इस पिक्चर में शो हो रहा है आप देख सकते हैं। और ऐसे ही वन टू थ्री पॉइंट डालने हैं और उसके बाद उसके सब हेडिंग डालने हैं, जैसा कि यहाँ दिखाया गया है। अब इसके बाद थ्री मार्क्स आपके समरी के हैं। समरी आपकी इसी जो नोट्स आपने बनाए हैं इसी को इजी सेंटेंस बनाते हुए आपने समरी बना देनी है। एंड समरी को भी इस प्रकार से लिखना है। ऊपर आपने समरी लिखनी है, फिर नीचे टाइटल लिखना है। टाइटल वही टाइटल आप लिख सकते हैं जो आपने नोट्स बनाते समय सबसे ऊपर लिखा है, वही टाइटल यहाँ आप समरी में भी दे सकते हैं। उसके बाद आपने समरी लिखना स्टार्ट करना है। ये समरी को बॉक्स में लिख भी सकते हैं, नहीं भी बॉक्स बनाएंगे तो चलेगा, लेकिन key of key to abbreviation में आपको बॉक्स बनाना मस्ट है। तो ये थ्री मार्क्स की जो समरी है ये फिफ्टी टू एट्टी वर्ड्स तक की होगी, इससे ज़्यादा लेंथी आपको नहीं लिखनी है। तो पाँच या छः या ज़्यादा से ज़्यादा सेवन लाइन के अंदर अंदर ये आपकी समरी कंप्लीट हो जाएगी। हाफ पेज से कम में ही आपको ये अपनी समरी कंप्लीट कर देनी है। तो टोटल मिला के यहाँ आपके एट मार्क्स पक्के हो जाते हैं।
अगर आप ये रूल्स फॉलो करते हैं तो।
तो कोई ख़ास रूल नहीं है, आपको बड़ा सा पैराग्राफ रीड करते जाना है, पेंसिल से अंडरलाइन करते जाना है मेन वर्ड। लास्ट में जाकर आपको देखना है कि जो बार बार वर्ड यूज़ हुआ है उसी से रिलेटेड कोई आपने एक टाइटल बना दिया, टाइटल के बाद आपने हेडिंग लिखनी स्टार्ट किए तो हेडिंग एक पैराग्राफ में एक हेडिंग डाला वन, और उसी के उसी पैराग्राफ में जो और आपने अंडरलाइन किया है वो आपके सब हेडिंग हो गए। फिर नेक्स्ट पैराग्राफ में एक हेडिंग डाला टू, फिर उसी से रिलेटेड जो हेडिंग्स वो उसके सब हेडिंग हो गए। फिर ऐसे ही थ्री में, और अगर उसके सब सब हेडिंग भी हैं तो फिर आपने लिखने हैं, लेकिन स्पेसिंग को फॉलो करते हुए ही इन हेडिंग्स को लिखना है। और उसके बाद की टू एब्रीविएशन है जो फाइव टू सिक्स या सेवन भी हो सकते हैं, और जिनको आपने एब्रीविएशन लिखना है नीचे, और जो वर्ड्स उसके लिए आपने यूज़ किया है एब्रीविएशन, उस वर्ड को उसके सामने लिख देना है। और इसके बाद थ्री मार्क्स की समरी है जो कि आपने अपने जो पॉइंट्स बनाए हैं इसी को इजी लैंग्वेज में सेंटेंस में कन्वर्ट करके आपने अपनी समरी कंप्लीट करनी है, और वो भी फिफ्टी टू एट्टी वर्ड से तक ही होनी चाहिए, इससे ज़्यादा लेंदी ना हो। तो पूरा ये नोट एंड समराइजिंग का क्वेश्चन आपका वन एंड हाफ पेज के अंदर ही कंप्लीट हो जाएगा। स्टूडेंट्स अब एब्रीविएशन वर्ड देख लेते हैं, जो इनमें से मस्ट ही है कि आपके पैराग्राफ में आ ही जाएंगे एब्रीविएशन वर्ड, लेकिन अगर नहीं भी आएंगे तो आप अगर इनको देख लेते हैं और इनको रीड कर लेते हैं तो आप अपने आप ही अपने पैराग्राफ से एब्रीविएशन वर्ड को बना सकते हैं, वर्ड से एब्रीविएशन कर सकते हैं। जैसे अगर कोई word end with I N G से होता है, जहाँ जैसे यहाँ दिया हुआ है ईटिंग और रीडिंग, तो ईटिंग में आपने क्या करना है, ईट लिख के कॉमा और जी लगा देना है। ऐसी रीडिंग में रीड लिख के कॉमा और जी लगा दिया तो आपके यहाँ I N G वाला एब्रीविएशन कंप्लीट हो जाएंगे। अब इसके बाद अगर कोई वर्ड के लास्ट में टी आई ओ एन है, जैसे एजुकेशन है, ऑर्गेनाइजेशन है, तो यहाँ आप E D U C A T तक लिख के कॉमा एन लगा देंगे तो ये आपका एब्रीविएशन है। और ऑर्गेनाइजेशन में O R G A N I S A T लिख के कॉमा एन लिख देंगे तो आपका एब्रीविएशन कंप्लीट हो जाएगा। और लास्ट में फुल स्टॉप भी जरूर लगाना है। नेक्स्ट स्टूडेंट, जिसके लास्ट में, जिस वर्ड के लास्ट में ए एल होता है, एंड विद ए एल, जैसे नेचुरल है, इंटरनल है, तो आपने नेचुरल में N A T U comma L का यूज़ करना है और I N T E R लिख के एल लगा देंगे तो आपका एब्रीविएशन हो जाएगा और लास्ट में फुल स्टॉप का भी यूज़ करना है। नेक्स्ट स्टूडेंट वर्ड है एंड विद ई डी, जैसे प्लान्ड है, डिमांड है, तो आपको P L A N comma D लगा देंगे, प्लान्ड एब्रीविएशन है। और D E M A N comma D demanded का एब्रीविएशन है। नेक्स्ट एंड विद मेंट, जैसे है इंटरटेनमेंट तो आपको इंटरटेन लिख के कॉमा टी लगाना है, डिपार्टमेंट है तो डिपार्ट लिख के कॉमा टी लगा देंगे तो ये आपका एब्रीविएशन कंप्लीट हो जाएगा। नेक्स्ट स्टूडेंट, इन सिंबल्स को भी यूज करके हम एब्रीविएशन बना सकते हैं। जैसे ये सिंबल है and, therefore, because, that is, percent, hundred. For example के लिए हम ई डॉट जी डॉट लिख सकते हैं, नेमली के लिए वी आई जेड। तो ये कुछ सिंबल है जिसको हम एब्रीविएशन रूप में यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट काउंटिंग वर्ड्स को भी कन्वर्ट कर सकते हैं हम ओनली काउंटिंग में लिख के, जैसे थाउजेंड्स है। यहाँ स्टूडेंट बाय मिस्टेक एक जीरो नहीं लगाए, आप लगा लीजिएगा। और एट को और एट नंबर में लिख के, फिफ्टीन को फिफ्टीन नंबर में लिख के भी हम एब्रीविएशन का यूज़ कर सकते हैं। और जो भी आप एब्रीविएशन यूज़ करेंगे पैराग्राफ में, रीड करते समय उसको अंडरलाइन करते जाइए और लास्ट में जो की टू एब्रीविएशन का बॉक्स बनाएंगे वहाँ पे आप इनको लिख देंगे और इसका फुल वर्ड भी आपको शो करना होगा, पहले एब्रीविएशन और उसके सामने उसका वर्ड। नेक्स्ट है मैथमेटिकल सिंबल है, जैसे greater than, equal to, at the rate of, less than और और बिफोर के लिए ये कुछ सिंबल हैं जो आप यूज़ कर सकते हैं एब्रीविएशन में। Next student capital initial letters के एब्रीविएशन है, जैसे Central Board of Secondary Education के लिए हम सी बी एस ई का यूज कर सकते हैं, Chief Minister C M, General Post Office G P O, Prime Minister P M, Station House Officer S H O, Superintendent of Police S P, United Kingdom U K, United State of America U S A, United Nation Educational Significant and Cultural Organization के लिए यूनेस्को और यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशंस के लिए U N O, World Health Organisation के लिए डब्ल्यू एच ओ का यूज़ हम कर सकते हैं।
यहाँ कुछ स्टूडेंट्स अब बड़े वर्ड्स ऐसे भी होते हैं जिनके स्टार्टिंग के हम दो या तीन लेटर लेकर और फुल स्टॉप लगाकर एब्रीविएशन बना सकते हैं। जैसे कैप्टन में C A P T dot, company C O dot, colonel C O L dot, discount D I S dot, figure F I G dot, laboratory L A B dot, library L I B dot, science S C dot, signature S C G dot, society S O C dot, technical T E C S dot, telegram T E L dot, university U N I V dot, division D I V dot, information I N F O dot से हम एब्रीविएशन बना सकते हैं। Now taking first and last letter लेके भी हम एब्रीविएशन तैयार कर सकते हैं। जैसे बुक का first letter B and last letter K लिए लिया, doctor D R dot, foot या फीट है तो एफ टी डॉट, गवर्नमेंट है तो G O V T dot, point है तो पी टी डॉट, स्टैंडर्ड में S T D dot, station है तो S T N dot, mister के लिए एम आर डॉट और मिसेस के लिए एम एस डॉट। ऐसे ही सेक्रेटरी के लिए
S E C Y dot, year के लिए why are dot, tenth के लिए टेन और टी एच लिख सकते हैं, पंडित को पी टी लिख सकते हैं, P T dot.
Now student note making and summarising को हम एक पैराग्राफ से समझ लेते हैं। ये एक पैराग्राफ है, इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं
एंड रीड कर सकते हैं। और अब हम इसके नोट्स बना लेते हैं। तो सबसे पहले सबसे ऊपर हम टाइटल लिखेंगे आर्ट ऑफ लिसनिंग। हम इस पैराग्राफ को पढ़ के पता चल रहा है कि आर्ट ऑफ लिसनिंग इसका टाइटल अच्छा टाइटल हो सकता है। अब हम हेडिंग लिखना स्टार्ट करेंगे। फर्स्ट हेडिंग है रिसर्च, जिसके सब हेडिंग है human mind process five hundred W P M. W P M एक अब्रीविएशन है जो वर्ड पर मिनट के लिए यूज किया गया है। Next second speaker speaks one hundred fifty W P M, differences between the two and two को भी सिंबल फॉर्म में हमने लिख लिया है। तो note making में हम जितने मर्जी एब्रीविएशन और सिंबल्स का यूज कर सकते हैं, लेकिन की टू एब्रीविएशन में आपको ज़्यादा से ज़्यादा सिक्स या सेवन ही देनी है, इससे ज़्यादा की टू एब्रीविएशन शो नहीं करनी है। इसी प्रकार से सेकंड, थर्ड और फोर्थ, फाइव तक यहाँ पे हेडिंग बन गए हैं। तो यहाँ पे कोई सब सब हेडिंग हमें नहीं मिला है, इसीलिए यहाँ पे सब सब हेडिंग नहीं बना है। सब सब हेडिंग बनाना स्टूडेंट कोई ज़रूरी भी नहीं है। एक पेज में पूरे नोट्स और की टू एब्रीविएशन को बॉक्स बनाने के बाद नेक्स्ट पेज में अब हमें एक समरी लिखनी है। फिफ्टी टू एट्टी वर्ड्स की ये समरी होनी चाहिए, बस इससे ज़्यादा नहीं। तो इसी ये जो नोट्स हमने प्रिपेयर किए थे, इन्हीं नोट्स को एक सेंटेंस फॉर्म में यूज करके हमने इजी एक समरी बना देनी है, जिसके हमें थ्री मार्क्स मिल जाएंगे।
स्टूडेंट्स, इसके साथ ही हमारा note making and summarising का वीडियो लेक्चर ख़त्म होता है। I hope you will gain good score in your examination. मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching.
Hello student, this is Anupam Gambhir and you are watching Anupam English Classes. इस वीडियो लेक्चर में आप speech writing लिखना सीखेंगे और एट मार्क्स प्राप्त करेंगे। आपके एग्जाम में आता है ये क्वेश्चन। speech writing का कोई एक टॉपिक दिया जाएगा आपको जिस पे आपको स्पीच लिखनी है। स्पीच क्या होता है? एक भाषण होता है। वैसे तो हम बोलते हैं, भाषण बोला जाता है, बट आपके एग्जाम में आपको लिख के स्पीच दिखानी है। स्टूडेंट्स, स्पीच क्लियर होनी चाहिए, कॉन्शियस होनी चाहिए, मतलब बहुत ज़्यादा लंबी ना हो, एक सौ पचास वर्ड्स के अंतर्गत होनी चाहिए बस, इससे ज़्यादा बड़ी स्पीच आपको नहीं लिखनी है। कोहेरेंट होनी चाहिए, it must be logical order होना चाहिए, यानी कि सबसे ऊपर अगर आप कोट यूज करते हैं तो बहुत अच्छी बात है। उसके बाद थ्री पैराग्राफ, फर्स्ट पैराग्राफ में आप इंट्रोडक्शन देंगे अपना एंड टॉपिक से रिलेटेड, सेकंड में टॉपिक को डिटेल में लेंगे एंड लास्ट कंक्लूजन। तो थ्री पैराग्राफ्स स्पीच में होने चाहिए। अब स्टूडेंट्स इसका फॉर्मेट देख लेते हैं। सबसे ऊपर आपको टाइटल लिखना है जो आपको वन मार्क देगा।
और उसके बाद कोट यूज करनी है। स्टूडेंट ये एक कोट है जो आप मोस्टली स्पीचेस में लिख सकते हैं, believe in the beauty of your dreams. And then आप स्पीच स्टार्ट करिए, इससे बहुत इफेक्टिव होगी स्पीच। नेक्स्ट फर्स्ट पैराग्राफ होगा जो कि टू मार्क्स देगा आपको। इसमें आप self introduction and speech topic से रिलेटेड इंट्रोडक्शन दे सकते हैं। ये कुछ पर्टिकुलर लाइन है जो आप सभी स्पीच में यूज कर सकते हैं students. Respected chairperson, honourable जजेस, principal and my dear friends, good morning to all, myself. यहाँ आप अपना नाम लिख दीजिए, फ्रॉम क्लास, यहाँ अपनी क्लास मेंशन कर दीजिए। I am going to express my views on the, यहाँ पे आपको टॉपिक लिख देना है स्टूडेंट्स। और ये फर्स्ट पैराग्राफ कंप्लीट होता है तो यहाँ आपके थ्री मार्क्स हो चुके हैं, एक मार्क्स टाइटल का और टू मार्क्स फर्स्ट पैराग्राफ के। Now student second paragraph, इस पैराग्राफ में भी आपको थ्री मार्क्स मिलेंगे। इस पैराग्राफ में आपने टॉपिक को डिटेल में लेना है, टॉपिक से related causes, effect, advantage, disadvantage, facts and figure का यूज कर सकते हैं। आपके फैक्ट्स और फिगर में अप्रॉक्स यूज होगा, क्यों? क्योंकि हमारा फिगर्स, जैसे अगर हम फैक्ट का यूज कर लेते हैं कि इंडिया के इतने परसेंट पॉपुलेशन एजुकेटेड है और ये नहीं है, तो ये डेटा स्टूडेंट्स टाइम के अकॉर्डिंग चेंज होता रहेगा, जिससे कि हमें अप्रॉक्स यहाँ यूज करना मस्ट हो। यहाँ स्टूडेंट्स आपके फाइव मार्क्स कंप्लीट हो चुके हैं और अभी भी हमने अपने स्पीच की राइटिंग के ग्राफ को नीचे नहीं गिराना है और ये ऊपर उठाना है। मीन्स अब कंक्लूजिंग पैराग्राफ है, जो लास्ट एंड इफेक्ट है स्पीच का वो बने रहने देना है और कंक्लूजन को भी बहुत अच्छे से लिखना है। In conclusion I would like to say that, इस लाइन का आप हर एक स्पीच में यूज कर सकते हैं स्टूडेंट्स। और उसके बाद टॉपिक से रिलेटेड एक दो लाइनें लिख दीजिए और लास्ट में I hope you agree with my views लिख के, thank you लिख के अपनी स्पीच ख़त्म कर दीजिए। तो ये पैराग्राफ आपको टू मार्क्स देगा। Now students eight marks आपके कंप्लीट हो चुके हैं। यही speech writing का format है, कोई ख़ास format नहीं है। अब स्टूडेंट्स कुछ ऐसे टॉपिक देख लेते हैं जिसमें आपको सिर्फ टाइटल को ही चेंज करना है, मतलब पूरी स्पीच में आप इन्हीं लाइनों का यूज़ कर सकते हैं, केवल टाइटल को ही चेंज करके आप अपनी स्पीच को कंप्लीट कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स ये कुछ टॉपिक्स हैं जिनमें आप इन पर्टिकुलर लाइन का यूज कर सकते हैं। Poverty, inflation, unemployment, population increases, rising crime, global warming, pollution, COVID nineteen, crime against women, social discrimination, social unrest, rising crime, drug abuse, rising prices, pollution, racial discrimination, viral disease. Students मैंने इसमें से राइजिंग प्राइसेस टॉपिक को लिया है जिस पे ये स्पीच लिखी है। आप इसमें से कोई भी टॉपिक का यूज़ करके अपनी स्पीच को लिख सकते हैं इन्हीं लाइनों से।
कि कौन सी पर्टिकुलर लाइंस हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं स्पीच लिखना। राइजिंग प्राइजेस, सबसे ऊपर हम टाइटल लिखेंगे जो कि कैपिटल लेटर्स में होना चाहिए। अब ये कोट लिख दीजिए, believe in the beauty of your dreams. Now start करिए first paragraph. Respected principal, teachers and my dear friends, a very good morning to all of you. Today I am going to express my views on the rising prices. यहाँ पे स्टूडेंट मैंने राइजिंग प्राइजेस लिखा है, आप अपने टॉपिक के अकॉर्डिंग जो आ, आपका टॉपिक है उसका टाइटल लिख दीजिए। Now second paragraph, our country is faced with many problems and one of the biggest problem is rising prices. यहाँ पे फिर राइजिंग प्राइजेस है, आपको अपना टॉपिक लिखना है। And then the most affected person are the salaried class who get a fixed amount of salary. Their expenditure plan meets a setback when they find that the prices are going beyond their budget. There are various factors responsible for the rising prices. The ample production in our country is not sufficient through the meet the requirements of the growing population. A load of black money in the market is a serious problem in our country. Corruption plays an important role in the rising of prices. यहाँ स्टूडेंट्स हमारा सेकंड पैराग्राफ खत्म हो जाता है। तो इन लाइनों का आप यूज किसी भी सोशल इश्यूज में कोई भी आपको टॉपिक जो मिला है उनमें आप इन लाइनों का यूज़ कर सकते हैं। आपने यहाँ क्या करना है, ये जो अंडरलाइन हो रखे हैं वर्ड्स, इनको अगर आप ब्लैक पेन से अंडरलाइन कर देते हैं तो आपके एग्जामिनर का यहाँ पे इम्प्रेशन बढ़ जाएगा और उससे आप फुल मार्क्स प्राप्त कर सकते हैं स्पीच में। Now student start करते हैं थर्ड एंड लास्ट पैराग्राफ जो कि कंक्लूसिव पैराग्राफ होगा। In conclusion I would like to say that the government should take serious measure to check this problem. Every possible step should be taken to free society and free of corruption. तो ये थर्ड पैराग्राफ यहाँ पे कंप्लीट होता है स्टूडेंट। और लास्ट में ये लाइन लिख दीजिए, I hope you agree with my views, and last line का यूज करते हुए नेक्स्ट लाइन में thank you लिख के अपनी स्पीच ख़त्म कर दीजिए। यहाँ स्टूडेंट्स आपको एट मार्क्स पूरे मिल चुके हैं। तो इन लाइनों का आप कई अपनी स्पीच में यूज़ कर सकते हैं। स्टूडेंट्स इस स्पीच में से कुछ ही लाइन ऐसी हैं जो कि आपके टॉपिक में जो आपको टाइटल दिया गया है उससे रिलेट ना करें, तो वो लाइन आप मत लिखिए सिर्फ, बाकी इन सभी लाइनों का आप अपनी स्पीच में यूज़ कर सकते हैं। और उन लाइनों के बजाय आप अपने टॉपिक के अकॉर्डिंग कोई दो चार लाइनें जो नहीं लिखनी है वो अपने टॉपिक के अकॉर्डिंग लिख दीजिए और अपनी स्पीच को कंप्लीट कर दीजिए। Students I hope you will get full full marks in speech writing. Students अगर आपको speech writing का ये वीडियो लेक्चर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और राइटिंग स्किल से रिलेटेड और भी अगर आप टॉपिक लाइन है या ऐसी पर्टिकुलर लाइन लेना चाहते हैं जो आपको हर राइटिंग में यूज़ हो सकती हैं, तो उससे रिलेटेड सेपरेट वीडियो लेक्चर बने हुए हैं जो डिस्क्रिप्शन में जाके आप लिंक को प्रेस करके प्राप्त कर सकते हैं। Thank you so much for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। बाय।